नमस्कार दोस्तों, मैं महावीर प्रसाद DPK NEWS चैनल से और आज हम पहुंचे हैं अलवर जिला, अलवर जिले के वार्ड नंबर आठ में, जहां से जिला परिषद कांग्रेस उम्मीदवार Harish YADVA चुनाव मैदान में हैं। यादव जी, स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपका भी स्वागत है सर।
Harish YADVA, कांग्रेस से आप डेलीगेट हो, उम्मीदवार हो और ऐसे में अब आप घर घर जा रहे हो, डोर टू डोर जा रहे हो, जनता से मिल रहे हो, किस तरह के चुनावी मुद्दे किए जा रहे हैं?
जेडपीएस। देखिए, जो मैं पिछले सात आठ दस दिन से जनता के बीच में जा रहा हूँ, जनता का मुझे बहुत प्यार मिल रहा है, आशीर्वाद मिल रहा है और जनता निश्चित रूप से कांग्रेस का प्रत्याशी जिताने के मूड में आ चुकी है और मुझे बीस तारीख को अपना मत दे के भारी बहुमत से विजयी बनाने का पूरा मानस बना लिया है। और मैं एक बात कहना चाहता हूँ जनता से ज़ोरदार, अक्की जो जो सड़कों के मुद्दे हैं, जो जनता के दिमाग में, जो मेरी पब्लिक है, मेरी आठ नंबर की जो मेरी जनता जनार्दन है, उस उनके कहीं ना कहीं सड़कों की बातें चल रही हैं।
हाँ।
तो मैं एक बात कहना चाहता हूँ, जो पिछले सात साल के अंदर जो मेरा मेरी बहन जी अपने यहाँ से आठ नंबर से जो चुनाव जीत के गई थी, जनता के बीच में एक भी दिन अगर एक हाजिरी भी यहाँ पे हो तो मुझे बताए कोई आदमी कि वह फलाने दिन फलाने आदमी के पास या फलाने गांव में वो आई थी। नंबर दो, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी की हमेशा ही ये रही है कि पूंजीपतियों को अपना शरण देती आई है, गरीबों की बातें नहीं सुनती है। और रही बात किसान आंदोलन की, ये जो बार बार कहते हैं किसान आंदोलन पे यहाँ पे बैठे हुए हैं, सड़कें जर्जर हो चुकी हैं, तो किसान मेरे भाई हैं बॉर्डर के ऊपर।
हम्म। वो तो कहीं ना कहीं धरना अपना लगाएंगे।
देखिए जी, बिल्कुल उनको लगाना पड़ेगा और वो अपना हक मांग रहे हैं।
हम्म।
जो तीन काले कानून सरकार लेके आई है भाजपा, वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि आने वाले समय में जो पूंजीपति हैं उनकी एक दुकान होगी और वो दुकान अपने पहले दो चार साल तो वो बेचेंगे, खरीदेंगे माल किसानों को लुभाने के लिए अच्छे रेट पे, उसके बाद वही माल आपका दस रुपये का बीस रुपये में बेचेंगे। तो जनता मेरी जनार्दन है, पूरा आशीर्वाद है। और रही बात जो कह रहे थे कि कुछ आदमी लच्छेदार भाषण देते हैं कि सड़कों की हालत जर्जर हो चुकी है, देखिए किसान वहाँ पे बैठे हैं, हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है तो किसानों को भारतीय जनता पार्टी के जो प्रशासन ने रोकी रोके हैं तो हटा दे वहाँ से, हमारे किसान भाई आगे दिल्ली जाने के लिए तैयार हैं। और ये जो संसाधन साधन बहुत ज़्यादा जो ये हमारी सड़कें हो रखी हैं यहाँ पे फ़िलहाल ख़राब हो रखी हैं।
नहीं, एक और है, जिस तरह से किसान यहाँ बैठे हैं, आरोप लगा रहे हैं कि राज्य में सरकार कांग्रेस की है तो कांग्रेस पे आरोप लगा रहे हैं कि सड़कें टूट गई, लेकिन यूपी में भी किसान बैठा है बॉर्डर पे, तो यूपी में भी तो सड़कें टूटी है।
जी, यू यूपी में भी बैठे बैठे हैं और हरियाणा में भी जो अपना टीकरी बॉर्डर है वहाँ पे भी बैठे हैं किसान।
तो हाँ, टीकरी बॉर्डर हो गया।
तो वहाँ तो कांग्रेस की सरकार नहीं है, वहाँ तो भाजपा की सरकार है, तो वहाँ क्यों बैठे हैं?
हाँ हम्म
क्योंकि किसानों को एक प्रेशर बनाने की कोशिश की जा रही है और सरकार भाजपा के हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री जी हैं, उनके कान में जूं तक नहीं रेंग रही, उनकी बातें नहीं सुनना चाहती। आप कहते हैं कि मैं हम मुद्दे पे बात करेंगे, आप आइए हमसे मिलिए। किसान पिछले एक साल से समय से बैठा हुआ है सड़कों पे, तो उनको मानना पड़ेगा, झुकना पड़ेगा, ये तीनों काले कानून वापसी लेने पड़ेंगे। और देखिए, जब आप रास्ता रोकोगे तो कहीं ना कहीं आदमी जाएगा, तो जो संसाधन साधन है, बड़े बड़े ट्रक हैं, जो रोड बनाई गई थी उस हिसाब का जो सड़कों का बना रखी थी, तो उस पर ओवरलोड होने के कारण पूरे सड़क टूट गई।
हम्म
और मैं जनता से एक बात और कहना चाहता हूँ, अगर मैं यहाँ से पार्षद बन के जाता हूँ तो छः महीने के अंदर अंदर ये जो शाहजहाँपुर से लेके और दादिया तक की सड़क है, माननीय हमारे मंत्री साहब टीकाराम जूली जी से, आदरणीय भंवर जितेंद्र सिंह जी से और माननीय मुख्यमंत्री जी से बात करके और मैं निश्चित रूप से इन सड़कों का निवारण करवाऊंगा।
हम्म।
और बिजली की जो किल्लत आई है, हिंदुस्तान हिंदुस्तान में पहली बार भाजपा के राज में पूर्णतः समर्थन होने के बाद भी बिजली की किल्लत, कोई सुनवाई नहीं है।
बिजली तो पूरे देश में ही किल्लत है। हम्म।
कहते हैं कि कोयला नहीं है, पहले कोयला कहाँ से आ रहा था, पहले बिजली कहाँ से बन रही थी? अब उनको बस सिर्फ और सिर्फ जनता का ध्यान भटकाने के लिए अब बिजली रोक दी गई है और उसके बाद वो सुचारू कर देंगे, फिर जी अपना सरे ले लेंगे।
तो यादव जी, सड़कों के अलावा और वार्ड नंबर आठ की बात करें तो कौन कौन सी समस्या है?
देखिए, वार्ड नंबर आठ में मेन मुद्दा तो हमारा यही रहेगा चुनाव जीतने के बाद कि शाहजहाँपुर से और जो दादिया तक जो सड़क है, सबसे बड़ा मुद्दा है।
सबसे बड़ा मुद्दा तो यही है।
मैं निश्चित रूप से इसको करवाऊंगा।
निर्माण।
और भारत rajasthan के अंदर कांग्रेस की सरकार है। हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो कोरोना काल में जो काम किया था उसकी प्रशंसा विदेशों में बाहर तक हो रही है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने भी प्रधान आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने भी आदरणीय मुख्यमंत्री जी की तारीफ़ की थी।
प्रधानमंत्री जी खुद तारीफ करते हैं।
और निश्चित रूप से हमारे अशोक गहलोत जी जो मुख्यमंत्री जी हैं वो अच्छा काम कर रहे। कोरोना काल में जो अन्य अन्य राज्यों की से भी सबसे ज़्यादा जो कोरोना काल में जो अपना स्टेप समय समय के ऊपर लॉकडाउन लगाना, समय समय के ऊपर लोगों से अपनी बात करना और धरातल पे जो काम किया है, मैं उनकी बहुत बहुत प्रशंसा करता हूँ। आदरणीय
Harish जी, कोरोना काल की अपने बात करेंगे, कोरोना काल में आपने किस तरह की भूमिका अदा की?
थे उनको छीन लिया। जो गरीब मजदूर के किसान था जो बेचारा अपना पटरी के ऊपर गुजारा करता था, दो वक्त की रोटी के लिए अपने बच्चों का पेट पालता था, वो सब ख़त्म कर दिया काम। आप देखिए, दुकानें लगाओ जी, ये करो जी, वो करो जी, ये सब ढकोसलेबाजी।
बाबा जी, क्या कहना चा, चा, चाहोगे आप कांग्रेस की नीतियां और भारतीय जनता पार्टी की कृतियां?
जी देखिए, कांग्रेस तो बहुत बढ़िया है। हमारे rajasthan में कांग्रेस ने जो काम किया है वो बीजेपी कभी नहीं कर सकती। हम और हमारा कांग्रेस का मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पूरे अपने पूरे भारत में सबसे सर्वप्रथम फर्स्ट रहा है के नाम हर कार्य में वो कोई सी शीतलता नहीं है उनमें और अच्छे ध्यान से कार्य करते हैं वो।
आप Harish जी के साथ चुनाव मैदान में जा रहे हो, आशीर्वाद लेने जा रहे हो जनता का, जनता से किस तरह का आशीर्वाद मिल रहा है आपको?
जनता से हमको बहुत बढ़िया आशीर्वाद मिला है और उन्होंने कहा है कि अब अब की बार हम Harish को वोट देंगे और इस कांग्रेस को विजय भी बनाएंगे।
कांग्रेस का वार्ड बनाएंगे ना। तो Harish जी, अब बीस तारीख को अपना चुनाव है, लोग अपने घरों से बाहर निकलेंगे, मतदान केंद्र पर जाके अपने मत का प्रयोग करेंगे, क्या कहना चाहोगे वार्ड नंबर आठ की जनता को?
मैं वार्ड नंबर आठ की मेरी सर्वप्रिय जो मेरी वार्ड नंबर की जनता है, मैं उसे ये ही निवेदन करना चाहता हूँ कि किसी के बहकावे में ना आए, किसी के लच्छेदार भाषणों में ना आए। जो प्रतिद्वंदी है मेरा, जो सामने कैंडिडेट है, वो रो रोता रहता है चौबीस घंटे जनता के पास, उसके पास और कोई मुद्दा ही नहीं कहेगा मैं मैंने दो दूसरा चुनाव लड़ रहा हूँ, मैं मर जाऊँगा, मैं तो फांसी लगा लूँगा। अरे सर, फांसी लगाने की कहाँ नौबत आ रही है? अगर आपका बस नहीं था, मन नहीं था चुनाव और आपको यही नौबत आनी थी तो चुनाव ही नहीं लड़ना चाहिए था आपको।
इमोशनल अपीलें कर रहे हैं, काम कुम कुछ करना नहीं है, इमोशनल भावुक कर रहे हैं जनता को, और जनता इस बार भावुक नहीं होने वाली।
इमोशनली, बिल्कुल इमोशनली, बिल्कुल भावुक भावुक कर रहे हैं। अगर मैं फांसी लगा लूँगा, ये कौन सी बात होगी कि मैं मर जाऊंगा फांसी, स्टेज पे कहा उन्होंने, तो ये कोई बात थोड़ी ना होती है कि फांसी लगा लूंगा।
अच्छा, मोदी जी खुद आप रोते हैं ना,
मोदी मोदी जी ने तो बस ठीक है, जनता चाहती थी कुछ बदलाव चाहती थी, लेकिन वो बदलाव हो नहीं पाए।
लेकिन मोदी जी में बदलाव बहुत आ गया।
हाँ, वो तो सूट पहरा सूट पहनते हैं, अपना हवाई जहाज में चलते हैं, और कितने करोड़ की गाड़ी, ये अपने ऊपर पूरा बदलाव है।
वार्ड नंबर आठ में अभी हिंदुत्व में एक बड़ा पर्व आ रहा है, दिवाली पर्व। आप अपने देशवासियों को क्या कहना चाहोगे?
जी,
देशवासियों को क्या संदेश देना चाहोगे? दिवाली पर्व आ रहा है।
मैं देशवासियों को, सभी मेरे क्षेत्रवासियों को और मेरे देशवासियों को सभी की दीपावली और दशहरा तो कल चला गया, खैर दीपावली की बहुत बहुत हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं देता हूं। और आप सब पूरी धूमधाम से दीपावली मनाएं। आप अपने, मैं एक बात और कहना चाहता हूं कि पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, पटाखे कम से कम चलाएं, आप दिए जलाएं आप, और पूरे परिवार के साथ मिठाइयों से अपने दीपावली को खुशियों से मनाएं।
तो ये थे वार्ड नंबर आठ जिला परिषद सदस्य Harish जी YADVA। इनका कहना है कि जनता अगर हमें यहाँ से सरताज बनाती है तो केंद्र सरकार, राज्य सरकार की जो योजनाएं आती है वो योजनाएं आम जनता के घर तक पहुंचाई जाएगी। मैं महावीर प्रसाद, मेरे साथ कैमरा पर्सन मदन। देखते रहिए DPK NEWS चैनल।